नमस्कार दोस्तों आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पर फिर से स्वागत है दोस्तों आज इस वीडियो में आपको अध्रक के फायदे बताने जा रही हूँ सदियों से अध्रक का इस्तुमाल खाने में स्वाद बढ़ाने के अलावा मेडिशन के रूप में भी किया जा रहा है लाइफ साइंस मेकनीज के मताबिक अध्रक में पाया जाने वाला जिंजरॉल नामक तत्व हेल्थ के लिए काफी फायदे मन्द है आप अध्रक को अपनी दैनिक दिंचर्या में जरूर इस्तमाल करें तो दोस्तों आईए जानते हैं कि इसके कौन-कौन से फायदे हैं इससे पहले कि आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और जो बगर में आने वाला घंटे का बटन है उस पर भी दवाना ना भूले तो आईए दोस्तों शूर करते हैं अध्रक का अचाग खाने से हमें भूख लगने लगती है अध्रक के तुकडे पर नमक लगाकर दांतों पर लगाने से दांतों का दर्द बंद हो जाता है अध्रक को सुखा कर पीस ले और इस चूर्ण को सुवे गुनगुने पानी के साथ खाने से मसूरे फूलने बंद हो जाएंगे अद्रक के रस को तवचा पर लगाने से तवचा की जरन खतम हो जाती है अद्रक की एक छूटी कली को चूसने से हमें हिच्कियां आनी बन हो जाएंगी अद्रक का रोज सेवन करने से स्वां समंधी रोगों में कमी लाई जा सकती है वहीं अद्रक में मौजूद एंटी ओक्सिडेंट इसे एलर्जी और संक्रमर से भी बचाते हैं अगर भूग कम लगती है और इसे बढ़ाना है तो इसमें अद्रक काफी फायदा पहुचा सकता है अद्रक के सेवन से भोजन के पुष्ट कुणों को पचाने में मदद मिलती है जिससे भूग बढ़ाने में काफी मदद मिलती है अद्रक भोजन में मौजूद प्रोटीन को तोड़ने में मदद करता है जिस वज़े से पाचन से जुड़ी दिक्कते नहीं होती खाने के बाद इसके सेवन से बादी समस्याओं से आरा मिलता है इतना ही नहीं नहने के पानी में इसका रस मिला कर नहने से जोड़ों के दर्दुप की दिक्कत भी दूर होती है इसलिए ये घटिया के मरीजों के लिए काफी फायदे मन्द है तो दोस्तों ये हैं कुछ अत्रक के फायरे दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और अगर आपको कोई भी क्वैरी है तो मेरे वीडियो पर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिकता के लिबाइ